हेलो गाईस आप सभी का पाला की रसोई में स्वागत है आज की रेस्पी है सकरगंदी चाट बनाना तो आए बनाते हैं सकरगंदी की चाट सकरगंदी की चाट बनाने के लिए ये हमने धाई सो ग्राम सकरगंदी ली है इनको हमने एक विशल दिला के उबाल लिया है और इसको हमने छील लिया है और ये हमने चटनी ली है ये मैंने घर पे ही तयार की हुई चटनी है ये मैंने एक छोटी कटोरी ली है और ये मसाले लि हमने काला नमक और चुफ़ाई छोटाय चमस हमने वह यह बुना हुआ जीरां लिया है तो आएए बनाते हैं क्या नोगल चाट ये का एक क्या झार्वा गहल मत वह और इसी मैंने गहाँज आप चाहे रिफाइन ओयल भी लगा सकते हैं, मैंने घी लगाया है, और गैस को मैं सलो पे ही रख दूँगी, से पहले मैं इन स्करगंदी को आप चाहे लंबा या गोल काट सकते हैं मैंने इन्हें इस प्रकार से लंबा काटा है मैं इस प्रकार से ही इन्हें लंबा काटूंगी और ये मैंने सारी स्करगंदी को कट कर लिया है इधर हमारा तवा भी गरम हो चुका है अब मैं इस पे एक एक करके सारी सकरगंदी तवे पे डाल दूँगी और ये मैंने सारी सकरगंदी को तवे पे डाल दिया है और इन्हें मैं सिखने दूँगी अब मैं थोड़ा सा घील इनके उपर लगा दूँगी इन्हें मैं एक से दो मिनाट इसी प्रकार से तवे पे शिखने दूँगी अब मैं इनकी सैड़े चेंज करूँगी यह देखो कितने अच्छे से सीखिए है हमारी स्करगंदी और यह हमारी स्करगंदी अच्छे से सीखने लगी है अब मैंने दूसरी से बीजने एक से दो मिनट सिखने दूँगी और इन्हें मैं फिर से देखो कितने अच्छे से सिखकर त्यार हुई है गैस को मैं बंद कर दूँगी और इन्हें एक बाउल में निकाल लूँगी मैं ये कांच का बाउल लिया है इस बाउल के अंदर डाल दूँगे मैं ये सारी ये मैंने सारी स्करगंदी को इसमें डाल दिया है अब मैं इसमें ये मसाले डाल दूँगी इस मसाले को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इन्हें मैं उपर नीचे इस प्रकार से हिलाऊंगी अब मैं इसमें चटनी डालूंगी अब मैं इसमें ये चटनी डालूंगी और इसे मैं चमस से मिक्स करूंगी और ये हमारी चाट सकरगंदी की बनकर त्यार हो चुकी है ये देखो कितने अच्छे से लग रही है हमारी सकरगंदी की चाट अब मैं इसे एक प्लेट में सर्व करूंगी चाट को ये हमारी सकरगंदी की चाट बनकर त्यार हो चुकी है अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें शेयर करें और सिस्क्राइब करना ना भूलें धन्यवाद